निर्वस्त्र स्नान करने वालों के साथ क्या होता है? पहला, भगवान कृष्ण ने सभी गोपियों को वस्त्र वापस देते हुए इस बात का बोध कराया कि कभी भी निर्वस्त्र होकर स्नान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से जल के देवता वरुण का अपमान होता है। दूसरा, जब कोई व्यक्ति बिना कपड़े के नहाता है तो ऐसा करने से उसका तेज, बल, शौर्य, धन, सुख और क्षमता सभी नष्ट हो जाते हैं। तीसरा, गरुड़ पुराण में बताया गया है कि मृत पूर्वज आपके आसपास ही मौजूद होते हैं। ऐसे में निर्वस्त्र स्नान पितृ दोष का कारण बन सकता है। चौथा, धार्मिक शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति बिना कपड़ों के स्नान करता है उससे धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। पांचवा, निर्वस्त्र स्नान करने से आपके जीवन में हर समस्याओं से आप पीड़ित रहेंगे और साथ ही समाज में आपकी प्रतिष्ठा कमजोर होती है। निर्वस्त्र होकर क्या ना करें। पहला, विष्णु पुराण के अनुसार सोते समय मनुष्य को निर्वस्त्र नहीं रहना चाहिए। ऐसा करने से रात्रि के देवता चंद्रमा का अपमान होता है। दूसरा, जल में स्नान करते समय पेशाब नहीं करना चाहिए, इससे जल के देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होता है। तीसरा, निर्वस्त्र होकर कभी भी देवी देवताओं की पूजा नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से आप पाप के भागीदार बनते हैं। दोस्तों, आप हमें अपना प्यार और आशीर्वाद देने के लिए कृपया एक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। ओम साई राम।